नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra में। कन्या राशि, शनिदेव होंगे वक्री 5 जून से 23 अक्टूबर 2022, छह खुशखबरी, तीन सावधानियाँ। कन्या राशि वाली जातकों का इस चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं हमारे जीवन को सबसे ज़्यादा प्रभावित करने वाले ग्रह शनिदेव वक्री होने जा रहे हैं, तो इसका कन्या राशि वाले जातकों के जीवन में किस प्रकार का प्रभाव देखने के लिए मिलेगा। तो देखिए, कन्या राशि के जातकों, 5 जून 2022 को नवग्रह मंडल के सर्वोच्च न्यायाधीश शनिदेव अपनी चाल बदलने जा रहे हैं। शनिदेव कुंभ राशि में वक्री हो जाएँगे, यानी कि टेढ़ी चाल चलना प्रारंभ करने वाले हैं और अगले 141 दिन तक यानी कि 23 अक्टूबर 2022 तक शनिदेव वक्रीगत स्थितियों में रहने वाले हैं। तो इसका सभी राशि वाले जातकों के जीवन में प्रभाव देखने के लिए मिलने जा रहा है, लेकिन इसका कन्या राशि वाले जातकों के जीवन में कैसा प्रभाव देखने के लिए मिलेगा, आज इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे। हालाँकि 12 जुलाई 2022 को शनिदेव धनिष्ठा नक्षत्र के तीसरे चरण में प्रवेश करके मकर राशि में प्रवेश कर जाएँगे और आपके राशि के ऊपर यानी कि कन्या राशि वाले जातकों के ऊपर यानी कि एक बार फिर से शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि रहेगी। इस वक्री जो सबसे बड़ा परिवर्तन यानी इस वक्री काल में शनिदेव का क्या रोल होता है, इसके बारे में आपको जानकारी देंगे। साथ ही साथ मानव जीवन के ऊपर शनिदेव का क्या अहमियत है, तो देखिए, शनि ग्रह को सर्वोच्च न्यायाधीश और दंड देने वाला अधिकारी कहा गया है। साथ ही ये कर्म फलदाता हैं, उनका कार्य हमारे कर्मों के हिसाब से सजा देना होता है, शुभ और अशुभ फल देना होता है। जिस प्रकार से शिक्षक छात्र की ऊर्जाओं को समझकर सही दिशा ले जाने की कोशिश करता है और जब भी छात्र गलती करता है तो टीचर के द्वारा उसे सजा भी मिलती है, ठीक उसी प्रकार से शनिदेव प्रकृति में संतुलन बनाए रखने का कार्य करते हैं। मनुष्य को एक कार्य में बांधने का कार्य शनिदेव का ही होता है। शनिदेव की यदि स्थिति शुभ हो, बेहतर हो, उच्च की हो, शुभ ग्रहों से प्रभावित हो, तो शनिदेव जातक को रंक से राजा बना देते हैं। और शनिदेव वहीं अगर अशुभ प्रभाव में हो, पाप ग्रहों से पीड़ित हो, अशुभ भाव पे बैठे हो, तो जा यानी कि जातक को उसके कर्मों के हिसाब से अशुभ फल भी देते हैं। इस बार शनिदेव जो वक्री होने जा रहे हैं 5 जून को, ये कन्या राशि को आपके छठे भाव पे होने जा रहे हैं और छठे भाव पे वक्री होंगे और ये 23 अक्टूबर तक इसी यानी कि वक्रीगत अवस्था में रहेंगे। 12 जुलाई को ये आपके पंचम भाव पे मकर राशि में आ जाएँगे। तो देखिए, आपको इसमें यानी कि कन्या राशि जातकों आपके ऊपर कैसा प्रभाव देखने के लिए मिलेगा शनिदेव को इस वक्री काल के कारण, चलिए आपको हम बताते हैं। क्योंकि शनिदेव को एक कर्म फलदाता कहा गया है। शनिदेव कर्मों के हिसाब से हमें शुभ और अशुभ फल देते हैं, जातक को उसके हिसाब से ही यानी कि बेहतरीन बनाते हैं और उसी के हिसाब से उसे खराब भी बनाते हैं।
तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे आपका करियर कैसे रहेगा, आपका बिजनेस व्यापार कारोबार कैसे रहेगा, फिर बात करेंगे कि आपके शनिदेव का ये जो वक्रीगत चाल रहेगा ये आपके वैवाहिक जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन और एजुकेशन, स्वास्थ्य, नौकरी में किस प्रकार की प्रभाव देखने के लिए मिलेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे आपके करियर और बिजनेस व्यापार की। तो कन्या राशि के शक्र शनिदेव के वक्री गत चाल के कारण, कन्या राशि के शनिदेव के वक्री गत चाल के कारण इसमें आपके करियर में और बिजनेस व्यापार में यानी कहा जाए तो कई महत्वपूर्ण सकारात्मक प्रभाव देखने के लिए मिलेंगे। एक तो नौकरी में उच्च पद की प्राप्ति मिलेगी, क्योंकि छह बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो रही है, लेकिन आपको तीन सावधानियां भी बरतने की जरूरत है। नौकरी में प्रमोशन होगा, नौकरी में आपको बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी, तो वहीं बिजनेस व्यापार में आपको कोई महत्वपूर्ण डील को लेकर बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी, यानी कि आपको अनेक जगहों से धन का लाभ भी होगा और विशेषताएं यानी कि विशेष सफलताएं भी प्राप्त होंगी, अच्छे कार्यों में लाभ भी होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे कन्या राशि को उनमें सफलताएं प्राप्त होंगी। बिजनेस व्यापार में जो पेंडिंग काम थे, जो रुके हुए कार्य थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे और कई क्षेत्रों से आपको कामयाबी प्राप्त होगी। साथ ही महत्वपूर्ण योजनाओं पर काम कर सकते हैं। शनिदेव के वक्रीगत चाल के कारण कन्या राशि को आपको विदेशों से भी कोई शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। विदेशी कंपनी से जुड़ने का मौका मिलेगा। पार्टनर में कोई कार्य कर रहे हैं तो विशेष सफलताएं प्राप्त होंगी। पारिवारिक जीवन की बात करें तो पारिवारिक जीवन काफ़ी बेहतर होगा। परिवार में शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा, शुभ मंगल कार्य होंगे और कथा वार्ता होगी। धर्म कर्म के नाम पर खर्च कर सकते हैं। तीसरी बड़ी खुशखबरी आपको मिलेगी, यानी कि बैंक से लोन के रूप में। और अविवाहित जातकों के लिए भी काफ़ी अच्छी चौथी खुशखबरी प्राप्त होगी, क्योंकि उनके विवाह के लिए नए योग बन रहे हैं। तो यहाँ पर यानी कि नए रिश्ते भी आ सकते हैं और कुछ शुभ कार्य भी हो सकते हैं, मांगलिक कार्यक्रम भी होंगे। तो ये जो शनिदेव का वक्रीगत चाल होगा 5 जून से काफ़ी अच्छा होगा और कई परिवर्तन देखने को मिलेगा। कन्या राशि को आपके जीवन में कई बड़े बदलाव देखने के लिए मिलेंगे आपके जीवन में, और ये बदलाव आपके लिए काफ़ी सकारात्मक रहेंगे। लेकिन कुछ सावधानियां भी आपको रखनी है, तीन सावधानियां, क्योंकि 12 जुलाई को शनिदेव एक बार फिर से यानी कि एक बार आपके पंचम भाव पे आ जाएंगे। तो देखिए आपको इस दरमियान से यानी 5 जून से लेकर 23 अक्टूबर तक आपको गाड़ी वाहन का प्रयोग कम करना है और गाड़ी वाहन का प्रयोग अगर कर रहे हैं तो सावधानी बरते, वरना चोट चपेट लग सकती है। विवाद न करें, लड़ाई झगड़े होने की संभावना आपके बड़े अधिकारियों से हो सकते हैं, स्टाफ के लोगों से हो सकते हैं, तो आपको इस समय थोड़ा सा सावधानी बरतनी होगी। आपको किसी को उधार कर्जा नहीं देना है, लॉटरी सट्टे के चक्कर में ज़्यादा ना पड़े, वैसे पर वैसे तो पैसे फंसने का फिर या फिर खोने का भी डर बना रहेगा। यात्रा करते हैं तो यात्रा करते समय भी आप अपने कीमती चीज़ की देखरेख करें और पैसे की देखरेख जरूर करें, वरना चोरी होने के या फिर खोने का डर भी बना रहेगा। तो आपको तीन सावधानियां जरूर रखने की ज़रूरत है। साथ ही साथ इसमें आप अजनबियों पर भरोसा बिल्कुल ना करें और किसी अजनबी को को आप विशेष यानी कि जिम्मेदारियां ना प्रदान करें, तो इसमें आपको ये ध्यान जरूर रखना है। कन्या राशि जातकों शनिदेव के इस गत चाल के कारण आपके वैवाहिक जीवन में संतान की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। संतान को लेकर आपको पांचवी बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी और जीवन साथी से कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। जीवन साथी के साथ काफ़ी मधुर संबंध बने रहेंगे। जीवन साथी आपके साथ नज़दीकियाँ बढ़ेंगे, उनके साथ बहुत ही मधुर आपके रिश्ते बने रहेंगे और एक दूसरे का सपोर्ट प्राप्त होगा। जीवन साथी आपके हौसला अफजाई करेंगे और आपके कॉन्फिडेंस लेवल में इसमें वृद्धि देखने को मिलेगी। साथ ही जो कार्य अधूरे पड़े थे उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। कन्या राशि को आपको विशेष सफलताएं प्राप्त होंगी। अच्छे कार्यों में लाभ भी देखने को मिलेगा। शिक्षक में सुधार होगा, साथ ही साथ व्यापार में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण योजनाओं पर काम करेंगे। प्रेम जीवन में काफ़ी मजबूती दिखाई देगी। एक दूसरे के साथ करीब रहेंगे। सोशल मीडिया के माध्यम से और फोन के माध्यम से जुड़ाव लगाव रखेंगे। साथ ही प्रतियोगी परीक्षा और कंपटीशन में लाभ होगा। बड़ी संस्था में दाखिला लेने के लिए प्रयास रह, रह सकते हैं। तो वहीं स्वास्थ्य का भी सुधार होगा, लेकिन स्वास्थ्य में थोड़ा थोड़ा आपको ध्यान भी रखने की जरूरत है। खान पीन की चीज़ों में आपको विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। कन्या राशि को शनिदेव के इस वक्रीगत चाल में आपको थोड़ा सा स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां जरूर देखने को मिलेगी, इसलिए थोड़ा सा खान पीन की चीज़ों में ध्यान रखें। बाहर की तैलीय चीज़ों से आपको परहेज करना है। कन्या राशि को अगर आप शनिदेव को इस समय यानी कि शनिदेव के अगर उपाय करें तो शनिदेव का प्रभाव जरूर आपको शुभ देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि आपको इसमें शनिदेव के मंत्र ओम शम शनैश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करना है। गरीब निर्धन को आप काले तिल और काले उड़द का दान करना है और सरसों का तेल एक कटोरी लेकर अपना चेहरा देखें और दान करें। और साथ ही साथ आपको इसमें विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करें और गणेश भगवान को दुर्वा की माला जरूर पहनाएं। ये उपाय जरूर करें क्योंकि इन उपायों से शनिदेव का शुभ प्रभाव आपके जीवन में पड़ेगा। और आपको गरीब निर्धनों को दान भी करना चाहिए। इसमें अन्न का दान करें, वस्त्र का दान करें। तो ये था कन्या राशि के जातकों शनिदेव के वक्रीगत चाल में जो राशिफल यानी कि 5 जून से लेकर 23 अक्टूबर 2022 तक का राशिफल। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।